बात करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बट स्कैरी टॉपिक पर, जिसका नाम है deepfake videos. इंटरनेट पर आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जिसमें सेलिब्रिटीज़ और पॉलिटिशियंस कुछ ऐसे काम करते दिखाए जाते हैं, दिखते हैं जो एक्चुअल में उन्होंने कभी किया ही नहीं, और ऐसे ही वीडियोस को deepfake videos बोला जाता है। And they are created using AI techniques. So basically इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे deepfake videos को बनाए जाते हैं एंड क्या होते हैं ये deepfake videos. What are deepfakes? Deepfakes एक मैनिपुलेटेड मीडिया होते हैं, ज़्यादातर वीडियोस जिन्हें बनाने के लिए एआई टूल्स का यूज़ किया जाता है।
और ये जो वीडियो प्ले हो रहा है वो किसी ब्रिटिश इंडियन गर्ल का है जो कि भाई एक इन्फ्लुएंसर है। तो।
इन टेक्निक्स का यूज़ किसी एक पर्सन का अपीयरेंस और वॉइस किसी दूसरे पर्सन से रिप्लेस करने के लिए किया जाता है। ऐसा करने पर हम किसी पर्सन को कुछ ऐसा करते देख सकते हैं जो उसने कभी वैसा कुछ किया ही नहीं हो। फॉर एग्जांपल, आप में से बहुत ही ने तो उस वीडियो को ज़रूर देखी होगी जिसमें यूएस प्रेसिडेंट बराक ओबामा को उनकी वॉइस में कुछ ऐसा कहते हुए दिखाया गया है जो उन्होंने कभी वैसा कुछ कहा ही नहीं। और बहुत इन्वेस्टिगेशन के बाद यह पता लगी कि उस वीडियो को एक जॉर्डन पील नाम का कॉमेडियन ने क्रिएट किया था। अगर हम बात करें जी ए एन एस की, तो ये दो नेटवर्क के हेल्प से वर्क करती है। पहला जनरेटर नेटवर्क जो कि फेक कंटेंट क्रिएट करता है, एंड दूसरा डिस्क्रिमिनेटर नेटवर्क जो कि फेक एंड रियल कंटेंट के बीच डिफरेंस बताती है। जहां एक तरफ जनरेटर नेटवर्क फेक कंटेंट को जितना हो सके उतना रियलिस्टिक बनाकर डिस्क्रिमिनेटर नेटवर्क को फुल बनाने की कोशिश करता है, वहीं डिस्क्रिमिनेटर नेटवर्क उन फ्लॉज एंड आर्टिफैक्ट्स को सपोर्ट करता है जो जनरेटर नेटवर्क ने अपने फेक कंटेंट में यूज़ किया हुआ होता है। इस प्रोसेस में दोनों नेटवर्क एक दूसरे से कम्पीट करती है और इस तरह से एक दूसरे का परफॉर्मेंस भी इम्प्रूव करते हैं।
किसी का deepfake वीडियो बनाने के लिए एक क्रिएटर को सबसे पहले किसी एक न्यूट्रल नेटवर्क पर किसी पर्सन का रियल वीडियो फुटेज का घंटों तक रन किया जाता है। ऐसा करने से एक रियलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग आ जाती है कि person looks like from many angles and under different lightning. फिर उन नेट उन ट्रेंड नेटवर्क को कंप्यूटर ग्राफिक्स टेक्निक से कंबाइन कर दिया जाता है। उस कॉम्बिनेशन के बाद किसी पर्सन के फेस को कॉपी कर किसी नॉन एक्टर के फेस पर सुपर इम्पोज करना इजी हो जाता है। And at last this is how the fake videos are created.